ये हेलो बच्चों, मैं deepakgupta. तो आज हम बात करेंगे problem number 13 of projectioofsolid के बारे में। नाउ अभी तक हमने जितने भी लेक्चर लिए वो सब थे आपके टू स्टेज वाले सम थे। नाउ आज से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ थ्री स्टेज वाले सम, मतलब ये टाइप आगे बढ़ जाएगा। Now this is the type 6 हो जाएगा ये, ये टाइप 6, जिसमें कि एक्सिस या फिर edge incline to both, axis या फिर edge incline to both HP and VP, to HP and VP. Okay, तो देखिए, a triangular prism of 40 mm base, uh, triangular prism base 40 mm long and height of axis is 65 mm has one of its base edge in HP. कहाँ पे base edge? अगर base edge, base का edge अगर HP में है तो आपका true shape of the base जो है कहाँ बनेगा, वो, वो बनेगा आपका बिलो एक्स वाई लाइन, मतलब HP में बनेगा। अगर बेस HP में दिया है तो कहाँ बनेगा वो, HP में बनेगा। HP मतलब below X Y line. Okay, now तो देखिए ये एक्स वाई लाइन है मेरी, तो ट्रू शेप आएगा कहाँ बनेगा वो बेस का, ये देखिए ये बनेगा HP में। Now and incline at 40 degree to VP, क्या बोला है, 40 डिग्री टू, uh, VP बोला है, तो ये आपको थर्ड स्टेज में मिलेगा, क्योंकि अगर आपका सम आता है इंक्लाइन टू, अगर ट्रू शेप आपका बनता है HP के अंदर पहला स्टेज में, इनिशियल स्टेज में आपका स्टेज 1 में अगर वो कहाँ बनता है, अगर इनिशियल स्टेज में वो HP में बनता है तो रूल है उसका कि आपको जो सेकेंड स्टेज बनेगा मेरा, ओके, सेकेंड स्टेज में उसको जो इंक्लाइनेशन आएगा एक्सिस को या फिर एज को, वो HP के साथ आना चाहिए, देन बाद में वो VP के साथ आएगा। ओके, वो कहाँ पे आएगा, वो थर्ड स्टेज में आएगा। देखिए ये पहला stage initial position, then change करेंगे हम लोग उसको विद द HP, अगर वो HP में बना तो, देन उसके बाद हम लोग उसको VP में टर्न करेंगे। उसी तरह से क्या होगा, अगर आपको एज ऑफ बेस बोला है VP में, तो ये जो शेप है, ये ट्रू शेप कहाँ बनेगा, ऊपर बनेगा, जो बेस का शेप रहेगा वो ऊपर बनेगा। देन इसके बाद क्या बनेगा, VP का शेप आएगा, VP का पोजीशन आएगा, देन उसके बाद HP का पोजीशन आएगा। ओके, तो याद रखिए। देखिए देन क्या बोला है, draw the projection when the axis is incline at 45 degree to VP। तो पहला स्टेज में क्या आएगा, जो स्टेज 1 होगा वो होगा आपका इनिशियल पोजीशन। क्या होगा वो, इनिशियल पोजीशन। सेकेंड होगा आपका इनिशियल पोजीशन कहाँ पे आया, इनिशियल पोजीशन आपका HP में आया, बिकॉज क्या लिखा है, बेस एज कहाँ पे, HP में। तो नेक्स्ट पोजीशन होगा इसका एक्सिस इंक्लाइन टू HP या फिर edge incline to HP। Then third stage जो आएगा वहाँ पे क्या होगा, वो इंक्लाइन टू VP होना चाहिए। क्या होना चाहिए, VP। तो देखिए अब यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ किस तरह से हमने ये सबको सॉल्व किया है। नाउ <clears throat> ये देखिए जो ये होगा मेरा stage number 1, that is initial position. True shape कहाँ पे आया, यहाँ पे आया। देन ये होगा मेरा स्टेज 2 जो कि एक्सिस इंक्लाइन कर रहा है विथ सम एंगल। देखिए ये एंगल से इंक्लाइंड है, कितना एंगल है वो HP का, दैट इज 45 डिग्री। तो यहाँ पे क्या आएगा वो 45 डिग्री। देन VP का दिया है मुझे 40 डिग्री, तो VP है मेरा 40 डिग्री का। ये स्टेज 2, देन ये स्टेज 3, यहाँ पे आएगा मेरा ये स्टेज नंबर 3। तो देखिए हमें क्या करना है, ये शेप कैसे आ गया। अभी ट्रायंगुलर शेप जो होगा, देखिए ये triangular prism है, देखिए ये ऊपर टॉप व्यू, ये bottom view, A B C 1 2 3। तो मैंने इसको इस तरह ही क्यों रखा, मैंने इसको एज पे क्यों नहीं रखा, मैंने इस तरह फिगर क्यों नहीं बनाया। ओके, मैंने फिगर इस तरह बनाया ना, मैंने इस तरह का फिगर क्यों नहीं बनाया, इस तरह का फिगर क्यों नहीं बनाया, बिकॉज ये कब बनता है, जब भी मेरा क्या आएगा, कॉर्नर आएगा। क्या आएगा, कॉर्नर आएगा, तब ये बनेगा। यहाँ पे इसने लिखा है क्या, बेस एज, जो बेस का एज है वो है इन HP, वो है आपका HP में। तो बेस एज आपको HP में है, तो ये एज जो होगा आपका, this should be this edge, ये जो एज है this edge should be perpendicular to the X Y line. Then ये एज को मुझे, मैं क्या करूँगा, ये जो एज बनेगा यहाँ पे देखिए, अगर इस तरह रखा है मैंने 1 2 3, देखिए 1 2 3 यहाँ पे रखा है, तो ये जो फेज है दिस फेज, ये फेज ऐसा है, टॉप से ऐसा दिख रहा है, फ्रंट से ऐसा दिखेगा, ये ऐसा बनेगा। देन ये एज को मुझे क्या करना है, टिल्ट करना है। क्या करना है इसको, देखिए क्या लिखा है इसने, when the axis is inclined to 45 degree to HP, जो इसका एक्सिस आएगा उसको मुझे क्या करना है, इंक्लाइन करना है। कैसा, 45 डिग्री टू द HP। देखिए इस तरह से वो बनेगा, यहाँ से ऐसा वो दिखेगा। देखिए एक्सिस यहाँ से पास होगा तो इस तरह से ये देखिए यहाँ से ये, इसको मैं फिगर को चेंज करूँगा और ये होगा मेरा लाइन ऑफ टिल्टिंग, मतलब ये एज को मैं क्या करूँगा यहाँ पे टिल्ट करूँगा। ओके, और जो एक्सिस है उसको मैं 45 डिग्री बना दूँगा। देखिए इस तरह का ये एक्सिस बनेगा मेरा 45 डिग्री का। देन उसका मैं प्रोजेक्शन लूँगा, ये शेप आ जाएगा। देन ये जो व्यू है, ये व्यू को मैं टर्न करूँगा विद द 45 डिग्री। ये व्यू को मैं क्या करूँगा, टर्न करूँगा 45 डिग्री। तो इसको जो एज है, कौन सा एज, सेम यही एज, बी सी वाला एज। देखिए ये जो बी सी वाला एज है, देखिए ए बी सी, तो बीसी वाले एज को मैं यहाँ पे इसे टर्न करूँगा 45 डिग्री। तो देखिए यहाँ पे एक पॉइंट लूँगा, यहाँ से एंगल बनाऊँगा और एक 45 डिग्री बनाऊँगा। इसको मैं एज इट इज रिक्रिएट करूँगा। रिक्रिएट करने के बाद इसका प्रोजेक्शन लूँगा ऊपर और यहाँ से प्रोजेक्शन ले, लेके आऊँगा और पॉइंट मार्क करूँगा और with the help of projection, uh, visibility concept के थ्रू मैं पूरा फिगर को बना दूँगा। ओके, सो आप होप आपको ये समझा होगा। तो चलिए लेट्स स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारा एक्चुअल वीडियो। तो कैसे ड्रॉ करेंगे, तो देखिए, तो सबसे पहला क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको एक एक्स वाई लाइन ड्रॉ करनी है। ओके, सबसे पहले आपको एक एक्स वाई लाइन ड्रॉ करनी है। तो देखिए, तो ये रही मेरी X Y line. X Y line आपको यूज करना है यहाँ पे दो पेंसिल, एक होगा एच का पेंसिल, दूसरा होगा टू एच का पेंसिल। तो जो भी ब्लू कलर से बनेगा वो क्या होगा, टू एच होगा। जो भी ब्लैक स्केच पेन से बनेगा वो होगा मेरा एच का पेंसिल, मतलब डार्क पेंसिल। ओके, ये हो गया। ये होने के बाद एक्स वाई लाइन को एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दीजिए, ड्रॉ कर दी। नाउ ये होने के बाद किसी भी कन्वीनियंट पॉइंट पे, ओके, क्या कीजिए, किसी भी कन्वीनियंट, नाउ किसी भी कन्वीनियंट पॉइंट पे एक पॉइंट मार्क कर लीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे एक पॉइंट पे पॉइंट मार्क कर लिया। ये पॉइंट मार्क करने के बाद मेरा जो triangular prism है उसका जो, आ, बेस का एज है कितना है, 40 एम एम। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, 40 एम एम मार्क कर लूँगा। देखिए ये मैंने मार्क कर लिया 40 एम एम। नाउ देन मैं यूज़ करूँगा राउंडर, ये 40 एम एम को राउंडर पे लूँगा इस तरह से, यहाँ से एक आर्क और यहाँ से एक आर्क कट कर दूँगा। जहाँ पे ये दोनों कट हो जाएँगे उसको एक पॉइंट बोल दूँगा। नाउ यूज करूँगा ब्लैक स्केच पेन, मतलब एच का पेंसिल, ओके, याद रखिए। देन ज्वाइन कर दूँगा, ओके, तो ये इस तरह से ज्वाइन कर दिया। नाउ अब इसको दूँगा नेमिंग। तो इसका नेमिंग क्या होगा, देखिए ये होगा ए, ये होगा बी, ये होगा सी, ये होगा एक्स वाई लाइन, ये होगा मेरा HP, ऊपर होगा मेरा VP। नाउ अभी मुझे मार्क करना है सेंटर। तो सेंटर देखिए कैसे मार्क करते हैं। ये जो लाइन है बी सी का जो सेंटर पॉइंट आएगा कहाँ पे आएगा, 20 पे। तो यहाँ पे 20 पे मार्क कर दीजिए, मार्क कर दिया। देन इसको ज्वाइन कर दीजिए। देन अगेन एसी को भी क्या कीजिए, एसी वाले पॉइंट को भी 20 मतलब सेंटर पॉइंट मार्क कर लीजिए। यहाँ पे आएगा 20, देन यहाँ से इसे ज्वाइन कर लीजिए। तो ये मिल गया मुझे मेरा सेंटर पॉइंट। ओके, ये हो गया मेरा सेंटर पॉइंट। अगर आपको और एक बार चेक करना है तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं, बट एग्जाम में मत कीजिएगा, एक बार मिल गया तो छोड़ दीजिए, अदरवाइज इट टेक टाइम। देखिए ये भी पास हो रहा है यहाँ से ही, प्रॉपर रखिए, देन ये भी पास हो गया यहाँ से। तो ये मिल गया आपका सेंटर पॉइंट। सेंटर का नाम होगा मेरा ओ कॉमा पी। देखिए नीचे वाला जो पॉइंट होगा वो होगा ओ, ऊपर का जो पॉइंट होगा वो होगा पी, नीचे का ए बी सी, ऊपर का 1 2 3। ओके, ये हो गया। तो ये हो गया मेरा सेट 1। क्या हो गया मेरा ये सेट 1। हम लोग क्या कर रहे हैं, पहला इनिशियल पोजीशन फाइंड कर रहे हैं, देन इसका प्रोजेक्शन लीजिए ऊपर, ये प्रिज्म में करके इसको आगे तक एक्सटेंड कर दीजिए। ओके, देखिए ये जो हाइट रहेगा उसके ऊपर तक थोड़ा एक्सटेंड कर दीजिए उसे। सेंटर को भी लीजिए, उसे भी आगे एक्सटेंड कीजिए, देन ये पॉइंट भी एक्सटेंड हो गया। जो इसका axis लेंथ है कितना है वो 65 mm है, तो यहाँ से 65 mm मेजर कर लीजिए, यह आ गया 65 mm यहाँ पे। देन एक्स वाई लाइन लीजिए, यहाँ से इसे रोल ऑन कीजिए और इसे लाइन मार्क कर दीजिए। नाउ नाउ अभी पॉइंट मार्क कीजिए। तो ये जो आएगा नीचे, देखिए मैंने नीचे का बताया ए बी सी, ऊपर क्या आएगा प्रिज्म में करके यहाँ पे 1, यहाँ पे 2, यहाँ पे 3। तो उसी तरह नीचे आएगा ए, यहाँ पे आएगा, ऊपर आएगा यहाँ पे 1, यहाँ पे आएगा ओ, ऊपर आएगा पी, एक्सिस का लाइन है ये। नीचे आएगा यहाँ पे बी और सी, ऊपर आएगा यहाँ पे 2 एंड 3। VP में करके सब क्या होंगे ये डैश होंगे, A dash, O dash, P dash, 1 dash, 2 dash, 3 dash, B और C dash. Okay, now then जो विजिबल लाइन है उसे डार्क कर दीजिए, ये डार्क हो गई। ओके, अपने इसे डार्क बना दिया। नाउ सेंटर लाइन जो है वो देखिए, उसे आपको लाइट ही रखना है, ज़्यादा आपको उसे डार्क नहीं करना है। ओके, तो देखिए सेंटर लाइन किस तरह से बनेगी, ये रही मेरी सेंटर लाइन। नाउ तो इसी तरह से आपको क्या हो गया यहाँ पे सेट 2 यहाँ पे कंप्लीट हो गया, दिस इज सेट 2। और इसी तरह से आपका स्टेज वन कंप्लीट हो गया। नाउ अभी क्या करना है यहाँ पे आपको सेकेंड स्टेज बनाना है। सेकेंड स्टेज में क्या बोला है आपको? सेकेंड स्टेज में बोला गया है कि टिल्ट करो उसको विद द 45 डिग्री एक्सिस को टिल्ट करो। क्या बोला है? When the axis is inclined at 45 degree to HP. तो एक पॉइंट मार्क कीजिए, पॉइंट मार्क कीजिए और याद रखिए ये है मेरा लाइन ऑफ टिल्टिंग, ये जो है this is the line of tilting. तो ये पॉइंट जो होगा वो होगा मेरा बी डैश सी डैश। क्या होगा वो? B dash C dash. Okay, now now तो बी डैश सी डैश से क्या करना है आपको? लाइन पास करना है। तो देखिए अगर एक्सिस कितना मेरा 45 डिग्री है, ओके, देखिए यहाँ पे अगर मेरा एक्सिस 45 डिग्री है और ये 90 डिग्री है तो अल्टीमेटली ये कितना हो जाएगा? 45 डिग्री हो जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, एग्जाम में भी आपको ऐसी करना है, एक्सिस नहीं मिलता है इजीली तो आपको जो बीसी का पॉइंट है जहाँ पे मार्क किया है वहाँ से आपको 45 डिग्री मार्क करना है। देखिए मार्क कर लिया, देन ये पॉइंट और ये पॉइंट ज्वाइन कर दीजिए, ज्वाइन कर लिया। देन इसको रिक्रिएट करना है, ओके। तो उसके और एक साथ ही साथ आप दूसरा जो 90 डिग्री का पॉइंट है वो भी यहाँ से आप मार्क कर लीजिए। 45 किया, अभी ये दोनों में 90 डिग्री का एंगल है तो ये यहाँ पे आएगा 90 डिग्री, तो ये लाइन यहाँ से पास हो गई। नाउ राउंडर यूज कीजिए, बी एन बी से लेके ए तक की दूरी राउंडर पे लीजिए इस तरह से, देन यहाँ पे रखिए और यहाँ पे आर कट कर दीजिए। देन ये दूरी लीजिए बी सी से लेके टू थ्री वाली दूरी, ओके, यहाँ पे रखा, यहाँ पे पॉइंट लीजिए और आर कट कर दीजिए। देन यहाँ पे आर कट हो गया। देन यूज कीजिए रोलर स्केल, देन ये लाइन को लीजिए रेफरेंस, ओके, जो पॉइंट यहाँ पे कट हुआ है उसका नाम है आपका ए डैश। देन ये इसको रेफरेंस लेके यहाँ से रोल ऑन कीजिए उसे पैरेलल लाइन और लाइन ड्रॉ कर दीजिए। देन इसको लीजिए रेफरेंस, ए से बी सी डैश वाली लाइन को लीजिए रेफरेंस और यहाँ से रोल ऑन कीजिए और यहाँ से लाइन पास कर दीजिए। पास कर दिया। देन उसके बाद नाम दे दीजिए, ये हो जाएगा वन डैश, ये हो जाएगा यहाँ पे two dash, three dash. Now again use कीजिए राउंडर एक्सिस ड्रॉ करने के लिए। नाउ बी सी पे रखिए और यहाँ से ओ तक की दूरी को यहाँ पे मेजर कीजिए। नाउ फिर यहाँ पे रखिए पॉइंट और यहाँ से आर कट कर दीजिए। देन अगेन यूज कीजिए रोलर स्केल, देन यहाँ से ये पॉइंट से लेके यहाँ तक की दूरी से लाइन ड्रॉ कर दीजिए। ड्रॉ कर दिया आपने। नाउ देन उसके बाद आपको यूज करना है अगेन एच का पेंसिल और जो डार्क पॉइंट लाइन है सब ज्वाइन कर दीजिए। ये ज्वाइंट हो गया, यहाँ पे ये ज्वाइंट हो गया, देन ये जो पॉइंट है ये लाइन ये भी ज्वाइंट हो गई, देन ये भी आपका ज्वाइंट हो गया। एक्सिस को भी बना लीजिए, देखिए ये आपका बन गया एक्सिस। नाउ अब नेमिंग दीजिए प्रॉपर इसके, तो ये हो जाएगा बी डैश सी डैश, ये हो जाएगा ए डैश, ये हो जाएगा वन डैश, ये हो जाएगा पी डैश, ये हो जाएगा ओ डैश, ये हो जाएगा टू डैश, ये थ्री डैश। और जो एंगल फॉर्म होगा इसके बीच में वो एक्सिस वाला एंगल जो होगा दिस इज 45 डिग्री, वो जो आएगा एंगल वो कितना होगा 45 डिग्री का एंगल यहाँ पे आ जाएगा। ओके, ये जो एंगल होगा वो होगा आपका 45 डिग्री का एंगल। ओके, ये जो एंगल बनेगा इस तरह से, ये जो एंगल है दिस एंगल इज 45 डिग्री का एंगल। ओके, तो इस तरह से आपका ये क्या बना, ये बन गया आपका सेट थ्री। क्या बना ये सेट थ्री यहाँ पे ये बन गया। ओके, सेट थ्री बना। नाउ उसके बाद क्या करना है आपको, प्रोजेक्ट करना है सब पॉइंट को नीचे पैरेलल लेके। ओके, देखिए किस तरह से आपको सबसे पहला एक्स वाई लाइन को क्या करना है, perpendicular लेना है। ओके, मतलब ये लाइन को एकदम पैरेलल, मतलब perpendicular to X Y, then यहाँ से लाइन पास कीजिए, देन ये पॉइंट से जितने भी पॉइंट्स है सब पॉइंट से लाइन पास कर दीजिए, देन यहाँ से, देन यहाँ से, देन यहाँ से, देन रेस्पेक्टिव पॉइंट जो है नीचे वाले स्टेज की, जो स्टेज सेट, सेट वन है वहाँ से एक्स वाई को लीजिए रेफरेंस हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करने के लिए, मतलब perpendicular टू ये लाइन को इस तरह से एक लाइन, देन ये लाइन, देन प्रॉपर इसे मूव कीजिए। ओके, रोलर अटक रहा है यहाँ पे, पता नहीं क्यों। नाउ लेट्स सी, मैंने ऐसा मूव कर दीजिए। ओके, मूव हो गया। मूव होने के बाद मार्क कीजिए पॉइंट्स उसके। तो ये पहला लाइन है ए का, यहाँ से आ रहा है ए, तो ये हो जाएगा मेरा ए का पॉइंट। ओके, तो ये हो गया मेरा ए का point, this is A. Next है मेरा यहाँ से आ रहा है, ये ओ का लाइन है तो ओ यहाँ पे आ गया, ओ यहाँ से आ रहा है, ये हो गया ओ। देन ये बी सी वाला लाइन है, सी ऊपर से आ रहा है तो ये हो गया सी, फिर बी यहाँ पे आ जाएगा, देन ये जा रहा है यहाँ पे वन का लाइन, तो वन कहाँ पे, यहाँ पे ये लाइन पे आ रहा है, तो ये हो जाएगा आपका वन। देन यहाँ से पी आ रहा है, यहाँ से पी आ रहा है, तो ये हो जाएगा पी। यहाँ से टू थ्री आ रहा है, थ्री ऊपर आ रहा है, तो ये हो जाएगा थ्री। यहाँ से टू आ रहा है, ये हो जाएगा टू। नाउ अभी मार्क कीजिए आउटर पॉइंट्स। ओके, रूल के यहाँ पे as per the visibility observer यहाँ से देख रहा है, ऑब्जर्वर यहाँ से देख रहा है। अगर ऑब्जर्वर यहाँ देखिए ऐसा है आपका प्रिज्म बेसिकली इस तरह से है, तो देखिए सी के करीब है यहाँ पे, सी दिखा यहाँ पे आपको, तो इस तरह से सी है और ये ऐसा दिख रहा है, ये पीछे का ये छुप गया है यहाँ पे, नहीं दिख रहा है आपको। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे इसे रखा हुआ है, तो जब यहाँ से ऑब्जर्वर देखेगा तो इसे सिर्फ यही दिखेगा, ये फेस वन टू थ्री वाला, ए बी सी वाला उसे कुछ नहीं दिखेगा। ओके, वो याद रखना। और रूल क्या है, outer point must be dark, तो ये हो गया A dash outer, C outer, three outer, two outer, B outer, ये होंगे मेरे आउटर पॉइंट्स। तो मैं आउटर पॉइंट को सबसे पहले मैं यहाँ पे ड्रॉ कर दूंगा, ज्वाइन कर दूंगा। देखिए कैसे, ये हो गया आउटर पॉइंट ज्वाइन, ये हो गया ज्वाइन, देन ये वाला ज्वाइन, देन नेक्स्ट ये पॉइंट, देन ये पॉइंट। ओके, आपको मैंने बताया कि ये जो है पूरा दिख रहा है ऐसे, तो ये वन दिख रहा है यहाँ पे, तो ये three two one join, one two two भी यहाँ पे ज्वाइन। देन ये नहीं दिख रहा है यहाँ पे, तो ये जो होगा this will be hidden line, B और ये वाला लाइन होगा हिडन। ओके, देन एज में वन और ए का एज दिख रहा है क्लियरली, तो ये एज क्या हो जाएंगे, ये हो जाएगा डार्क लाइन। ओके, तो रूल क्या है, पहला आउटर बनाओ, देन फेस बनाओ, देन एज बनाओ। ओके, तो ये हो गया एज कंप्लीट। नाउ एक्सिस भी छुप गया पीछे, हल्का सा ही मुझे एक्सिस दिखेगा, ओ से लेके ये जो है ना यहाँ तक का, यहाँ तक की जो एज दिखेगा। ओके, तो इस तरह से आपका ये सेट थ्री, सॉरी सेट फोर हो गया। उसी तरह से आपका ये स्टेज टू यहाँ पे कंप्लीट, स्टेज टू यहाँ पे कंप्लीट। नाउ अभी क्या करना है आपको, अभी आपको इसे टर्न करना है। ओके, अलोंग VP, ये फिगर को VP में टर्न करना है। तो क्या करोगे, एक पॉइंट लोगे, से मैंने पॉइंट ले लिया यहाँ पे, ये वाला लाइन आएगा, से पॉइंट ले लिया, वहां से कितना डिग्री है वो, उसमें मुझे दिया है फोर्टी डिग्री, कितना दिया है फोर्टी डिग्री, तो यहाँ पे मैं फोर्टी डिग्री मार्क करूंगा, सेंटर ले लिया मैंने यहाँ पे, प्रॉपर रखूंगा एक्स वाई लाइन पे, और यहाँ से टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी यहाँ पे आ गया। देन यहाँ से लाइन पास कर दूंगा। पास कर दिया, ये कन्वीनियंट पॉइंट ले लिया मैंने यहाँ पे, ये कन्वीनियंट पॉइंट, और ये जो एंगल बनेगा दिस इज 40 डिग्री से लीजिए, यहाँ पे ले लिया, पॉइंट ले लिया। देन यूज़ करूँगा राउंडर, अभी सब राउंडर काम है यहाँ पे। तो ये पॉइंट मिला, से एग्जांपल ये पॉइंट का नाम है मेरा 3। नाउ 3 टू 2 का डिस्टेंस मैं यहाँ पे मेजर करूँगा। ओके, 3 टू 2 का डिस्टेंस मेजर किया, देन यहाँ से एक आर कट कर दूंगा। जहाँ आर कट होगा उसका नाम होगा मेरा पॉइंट नंबर 2। ओके, क्या होगा वो पॉइंट नंबर 2 हो जाएगा। 2 होने के बाद ये जो है देखिए 3 जो है, 3 2 जो लाइन है वो क्या है, इसको 90 डिग्री है, 2 भी इसको 90 डिग्री है। तो मैं यहाँ से पॉइंट 3 पे रखूँगा और 90 डिग्री मार्क करूँगा। देखिए ये रखा, यहाँ पे 90 डिग्री रखा, फिर ये यहाँ पे रखा 2 वाले पॉइंट पे और वहाँ से 90 डिग्री मार्क कर दिया। देन वहाँ से 3 से जो 90 डिग्री मार्क किया, लाइन ड्रॉ करूँगा, देन यहाँ से भी लाइन ड्रॉ कर दूंगा। ओके, ड्रॉ कर दिया। देन उसके बाद मैं 3 टू सी का डिस्टेंस मेजर करूँगा। 3 टू सी का डिस्टेंस और बी टू 2 का डिस्टेंस सेम ही है। ओके, तो यहाँ पे रखूँगा और यहाँ से आर कट कर दूंगा। सेम 2 पे रखूँगा, वहाँ पे आर कट कर दूंगा। ओके, कट कर दिया। नाउ उसके बाद 3 पे रखूँगा, 3 से 1 मेजर करूँगा, मेजर किया, 3 से 1, 1 से 2, C to A, A to B, सब क्या है, सबके सब सेम है। तो यहाँ पे पहले रखूँगा, फिर यहाँ से एक आर कट करूँगा, फिर यहाँ पे रखूँगा, एक आर कट करूँगा, वो पॉइंट मिल गया यहाँ पे। देन यहाँ पे रखूँगा, एक आर्क इस तरह कट करूँगा, देन यहाँ पे रखूँगा, एक आर्क इस तरह कट करूँगा। जो यहाँ पे पॉइंट मिलेगा उसका नामिंग, ने, नेमिंग दे दूंगा मैं। देखिए किस तरह से। ना ये हो गया आपका पॉइंट मिल गया आपको सब। देन अभी नेम दे दीजिए उसका। तो ये जो होगा वो होगा मेरा ए, ये जो होगा यहाँ पे ई, ये जो यहाँ पे मिलेगा वो होगा 1, यहाँ पे जो मिलेगा पॉइंट वो होगा बी, यहाँ पे 2 मिला है ना। अभी मैं इसे ज्वाइन करूँगा, देखिए किस तरह से ये बना दिया, ये ज्वाइन, ये भी यहाँ से ज्वाइन, ये हिडन लाइन है यहाँ पे, उससे भी बना दिया। देन ये जॉइंट, Then one two two भी यहाँ से joint, then two two three भी यहाँ से जॉइंट, देन एंड में यहाँ से एज को मैं यहाँ पे जॉइंट कर दूंगा। ओके, जॉइंट कर दिया। नाउ अभी देखिए तो इस तरह से आपको ये दिख रहा है। अभी क्या बचा यहाँ पे, यहाँ पे बचा एक्सिस, तो एक्सिस का पॉइंट यहाँ से लूँगा, तो ये जो पॉइंट है ये यहाँ से सेंटर यहाँ पे पता नहीं मुझे, राइट है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तो मैं क्या करूँगा, ये जो लाइन गया है उसे यहाँ पे थोड़ा एक्सटेंड कर दूंगा। देखिए इसे ही थोड़ा यहाँ पे एक्सटेंड कर दूंगा। एक्सटेंड करने के बाद वन का पॉइंट पता है, वन से मैं पी मेजर करूँगा, वन से पी, देन यहाँ पे रखूँगा और यहाँ पे आर कट कर दूंगा। कट कर दिया। देन उसी तरह वन पे रख के ओ का डिस्टेंस लूँगा, यहाँ पे लिया ओ का डिस्टेंस, वन पे लेके ओ का, देन वन पे रख के यहाँ से आर कट कर दूंगा, तो मुझे पॉइंट मिल जाएगा वो भी। तो ये पॉइंट होगा मेरा पी का, ये पॉइंट होगा मेरा ओ का, देन ये यहाँ से एक्सिस थोड़ा यहाँ पे दिख रहा है। बस इस तरह से ये व्यू भी मेरा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब मैं क्या करूँगा, जैसे ही कंप्लीट हो गया उसी तरह से मेरा क्या हो गया कंप्लीट, मेरा सेट नंबर फाइव कंप्लीट हुआ। क्या हुआ कंप्लीट, सेट नंबर फाइव। नाउ एक और लाइन बच गया। देखिए तो आप भी मिस मत कीजिए, सबके सब एज इट इज क्रिएट कीजिए। ओके, ये वाला। नाउ देन इसे रेफरेंस लूंगा, वर्टिकल लाइन ड्रॉ करूंगा। ओके, वर्टिकल मतलब एक्स वाई को 90 डिग्री। देखिए इस तरह से लाइन आएगा। हम्म, देखिए अभी प्रॉपर है करना है। देखिए पहला क्या आ रहा है मेरा, ई आएगा, देन यहाँ से वन का लाइन आएगा, एकदम थोड़ा सा हल्का सा गैप रहेगा, देन ये आएगा, then B, then three, then यहाँ से पी, देन यहाँ से टू, देन यहाँ से ओ की लाइन भी यहाँ से आ रही है, वो भी मैं ड्रॉ कर दूंगा। ओके, नाउ ये होने के बाद देखिए, ये होने के बाद आपको क्या करना है, अभी इसे प्रोजेक्ट करना है। देखिए किस तरह से, ये होने के बाद यहाँ से इसे लेना है रेफरेंस। ये लाइन तो पास हो चुकी है ऑलरेडी, ये एक्सिस की लाइन ओ, देन ये ए की लाइन, देन ये टू एंड थ्री की लाइन, देन ये पी की लाइन, देन अगेन रेफरेंस छूट गया मेरा, देन रेफरेंस लेके वन की लाइन भी मैं यहाँ से ड्रॉ कर दूंगा। ना अभी क्या करना है आपको, पॉइंट्स यहाँ पे मार्क करने हैं। ओके, देखिए किस तरह से। ना अभी देखिए ए पहले आएगा फिर ई आ रहा है। ओके, तो ये पहला जो पॉइंट यहाँ से पास हो रहा है, देखिए ए जा रहा है पहला, तो यहाँ से ए कहाँ पे आया, ए आ गया मेरा यहाँ पे, तो ये होगा मेरा ए। देन यहाँ पे ई आ रहा है, ई कहाँ पे है, वेयर इज द ई, तो ये बी, ई नहीं सॉरी सी है ये तो सी, तो सी कहाँ पे है, यहाँ पे, तो this is my C. Then उसके बाद क्या यहाँ पे आ रहा है, ये ओ का लाइन, ओ कहाँ पे गए, ओ यहाँ पे, तो दिस इज माई ओ का पॉइंट। देन इसके बाद ये बी है यहाँ पे, देखिए ये बी, तो बी कहाँ पे आ रहा है, बी यहाँ पे आ रहा है, this is the B. Then यहाँ पे वन आ रहा है, वन कहाँ पे, वन ऊपर है, तो this is the one. Then three कहाँ पे है, थ्री ऊपर जा रहा है, देखिए थ्री का पॉइंट यहाँ पे, ये थ्री का पॉइंट है, दिस इज थ्री। ओके, देन यहाँ से टू का पॉइंट आ रहा है, तो टू कहाँ पे, यहाँ पे ये रहा टू। ओके, तो सब पॉइंट मार्क कर दीजिए। नाउ पी बचा है यहाँ से, तो पी यहाँ पे, तो ये रहा यहाँ पे पी का पॉइंट। सब डैश होंगे, A dash, C dash, O dash, three dash, one dash, P dash, two dash, B dash. Okay, now find कीजिए आउटर पॉइंट, तो ए डैश आउटर है, वन आउटर है, टू आउटर है, बी आउटर है और ये सी आउटर है। ओके, तो ज्वाइन कीजिए अभी इसे। तो सबसे पहला मैं ज्वाइन कर रहा हूँ बी एंड सी को। ओके, सी का पॉइंट यहाँ पे मैं ज्वाइन कर रहा हूँ। देन ए एंड सी को ज्वाइन कर रहा हूँ। देन उसके बाद में one and A and one को यहाँ पे मैं ज्वाइन कर रहा हूँ। ओके, देन वन एंड टू को यहाँ से मैं अभी ज्वाइन कर रहा हूँ। ओके, ज्वाइन कर लिया मैंने यहाँ पे। ओके, देन उसके बाद मैं यहाँ से ये वन का पॉइंट है, ये टू का। ओके, देन उसके बाद मैं ज्वाइन करूँगा बी एंड टू को।
देखिए ये रहा टू, ये रहा यहाँ पे बी, ज्वाइन कर दिया, आउटर पॉइंट बन गए। नाउ अभी ऑब्जर्वर कहाँ पे है, ऑब्जर्वर यहाँ पे, उसे कैसा दिख रहा है ऑब्जर्वर को, इस तरह से वो शेप दिख रहा है। तो ये शेप जो है उसे क्या होगा, यहाँ से अगर देख रहा है ऑब्जर्वर, वो शेप उसे यहाँ पे क्लीन दिखेगा। ये जो शेप है देखिए ऐसा दिख रहा है, तो ऑब्जर्वर यहाँ पे, ऑब्जर्वर को ये जो शेप है ऑब्जर्वर को ये देखिए यहाँ से देख रहा है ऑब्जर्वर, तो ऑब्जर्वर को ये शेप यहाँ पे उसे क्लीन यहाँ पे दिखने वाला है ऑब्जर्वर को। देखिए तो नीचे का जो पॉइंट है वो उसे क्लीन दिख रहा है, तो ए बी जो होगा वो आपको उसे दिख रहा है। ओके, जो न्यूमेरिकल अल्फाबेट है उसे दिख रहा है, बट जो ऊपर है वो उसे नहीं दिख रहा है। तो ये जो पॉइंट हो जाएगा वन से जो पॉइंट आएगा अभी वन वाला पॉइंट, देखिए ऊपर वन है यहाँ पे, ओके ये रहा वन, तो वन से लेके यहाँ पे थ्री का पॉइंट मार्क किया हमने, ये वन का पॉइंट है, थ्री का पॉइंट, वन का पॉइंट पहला है, ये थ्री का पॉइंट यहाँ पे, तो ये वन एंड थ्री यहाँ ऐसा इस तरह ये जॉइंट होगा। देन टू एंड थ्री भी पीछे साइड रहेगा तो उसे नहीं दिखेगा। देन एजेस यहाँ पे खड़ा है, बी टू टू दिख रहा है उसे, तो बी कहाँ पे टू जॉइंट हो चुका है। देन ये ए टू वन, ए कहाँ पे ऑलरेडी ये जॉइन हो चुका है। ओके, देन क्या है उसके पीछे जो गया है, पीछे क्या गया है उसके पीछे का जो गया है देखिए C two three, C two three कहाँ पे पीछे गया है। देखिए ये ऑब्जर्वर यहाँ पे खड़ा है, सी टू थ्री उसे नहीं दिखने वाला है, तो सी टू थ्री क्या होगा वो हिडन लाइन, ओके अवे है फ्रॉम द ऑब्जर्वर, तो वो उसे नहीं दिखेगा। तो ये बन गया सी टू थ्री। ओके, तो ये आपका फाइनल फिगर रेडी हो चुका है। जस्ट आपको यहाँ पे एक्सिस मार्क करना है, तो देखिए तो यहाँ पे ये रहा ओ का पॉइंट, ओके ये रहा आपका ओ का पॉइंट और ये रहा आपका पी का पॉइंट। तो ओ और पी के पॉइंट को यहाँ से एक्सिस के थ्रू दिखा दीजिए, ये बन गया आपका एक्सिस। ओके, तो इस तरह से इसका एंगल कितना हो गया 40 डिग्री, और यहाँ पे आपका ये सेट सिक्स हो गया। नाउ इस तरह से आपका ये स्टेज थ्री यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। सो देखिए इस तरह से आपने ये पूरा सम आपने सॉल्व कर लिया है। सो होप आपको मेरा ये वीडियो समझा होगा। So thank you for watching my video.